Hello everyone, welcome back to Parcham history to the point series में आज हम बात करने वाले हैं दो mughal रूलर्स के बारे में, Jahangir और Shah Jahan. ये तो डिस्कशन हम करेंगे ही, शॉर्ट में टू द पॉइंट डिस्कशन होगा, लेकिन आज हम इतने सारे क्वेश्चन discuss करने वाले हैं, वो सारे क्वेश्चन जो अलग-अलग एग्जाम में पिछले 5 सालों में पूछे गए हैं, उन सारे क्वेश्चंस को आज हम यहाँ पे देख लेंगे। और सारे जो पेपर की कटिंग होती है ना स्क्रीनशॉट लेकर, वो मैंने यहाँ पर आपके लिए इंक्लूड किया, जिससे आपको पता चले कि आखिरकार Mughal Empire से कैसे क्वेश्चन एग्जाम में फ्रेम हुए हैं। तो आज हमें Jahangir और Shah Jahan के बारे में डिस्कशन करना है, इनके art आर्किटेक्ट के बारे में डिस्कशन करना है, कौन सी पॉलिसी बनाई थी, कौन से नए पदों को क्रिएट किया था, इनकी वाइफ कौन थी, कौन सी टॉम या मकबरे बनवाए हैं, वो सारी बातें यहाँ पे discuss करने वाले हैं। लेकिन सारा कुछ डिस्कशन टू द पॉइंट होगा, क्योंकि हमारी टू द पॉइंट सीरीज चल रही है जो कि अपकमिंग एग्जाम को ध्यान में रखते हुए क्रिएट की गई है। अगर आप किसी भी वीडियो को डिटेल में पढ़ना चाहते हो तो उसके लिए सेपरेट हिस्ट्री की Playlist है, आप वहां पर जाके उसे पढ़ सकते हैं। अदरवाइज हमारा हिस्ट्री का डिटेल कोर्स भी अवेलेबल है parcham के एप्लीकेशन पे, तो आप उस कोर्स को भी परचेस करके सारे टॉपिक को पढ़ सकते हैं। हालांकि अभी जिन लोगों का ssc का एग्जाम है सीएचएसएल का, तो मैं उनको यही कहूंगी कि जो टू द पॉइंट सीरीज चल रही है आप इसको कंप्लीट कर लो, क्योंकि यहाँ पे पिछले 5 साल के आपके एमसीक्यू हर एक टॉपिक के कवर हो रहे हैं। इसके अलावा जो सीरीज मैंने स्टार्ट की थी ना गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया, क्योंकि जो गवर्नर हुए हैं वहां से क्वेश्चन बनते हैं कि किस गवर्नर ने क्या काम किया, किसने पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट बनाया या फिर किसने रेलवे की शुरुआत की एटसेट्रा। तो वो वीडियोज मैंने बनाए हुए हैं, अलग से Playlist है उसके भी गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया, तो आप उनको एक बार पढ़ लीजिएगा 1.5 स्पीड करके, जैसा भी आपको करना हो, तो जिससे आपको पता चल जाएगा कि किस गवर्नर के समय पे कौन क्या हुआ था, कब बैटल लड़ी जा रही थी या कब कौन सी ट्रीटी साइन हो रही थी। ये तो बातें अगर आप लोग ने कर ली ना, तो आपको किसी और बुक से या कहीं और से कम से कम आपको हिस्ट्री पढ़ने की जरूरत तो नहीं है। हिस्ट्री आपका पूरा यहाँ पे कवर हो जाएगा आपके सारे के सारे वन डे एग्जाम के लिए। ठीक है, तो आप लोग कॉपी पेन लेकर बैठिए, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको लगते हैं वो आप नोट डाउन करते जाइए, और अदरवाइज पीडीएफ तो ले ही सकते हैं आप हमारी वेबसाइट से, वेबसाइट में क्लास की पीडीएफ को हम डाल देंगे। सो स्टार्ट करेंगे हम Mughal Empire, Jahangir और Shah Jahan के बारे में, बट शुरुआत करते हैं हम एमसीक्यू के साथ। तो देखिएगा ये पूरी कटिंग आपको दिख रही है, ssc के पेपर ऐसे ही होते हैं, होता है ना ऐसे ही। यहाँ पे बच्चे की ये क्वेश्चन आईडी है, क्या बच्चे ने आंसर दिया है ना, वो सब बातें यहाँ पे होती हैं। चलो क्वेश्चन हम देखते हैं, इसमें लिखा है which of the following combination of ruler and predecessors is correct with respect to the Delhi Sultanate. तो दिल्ली सल्तनत के रिस्पेक्ट, दिल्ली सल्तनत के दो वीडियो बनाए हैं। फर्स्ट वीडियो में मैंने आप लोगों को खिलजी और स्लेव के बारे में बताया है। सेकेंड वीडियो में मैंने आपको तुगलक, तुगलक के अलावा सैयद और लोधी के बारे में बताया। तो वो दोनों वीडियो आप देख लेना, जिसके बाद इन क्वेश्चंस को बड़ी आसानी से सॉल्व कर लोगे। ओके, तो यहाँ पे रूलर है और उसका आने वाला, सॉरी इसका प्रीडेसर कौन था, मतलब इसके पहले कौन था, ये बात यहाँ पे पूछी है। तो ऑब्वियस सी बात है, देखिए जो खिलजी के बारे में यहाँ पे लिखा है तो जला, जलालुद्दीन खिलजी ने इसका फाउंडेशन स्टोन रखा था और उसके बाद जलालुद्दीन खिलजी का जो दामाद था, जो सन इन लॉ था, वो गद्दी पे बैठता है अलाउद्दीन खिलजी। तो ये रूलर और ये इसका प्रीडेसर, तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। दूसरा तो बिल्कुल गलत हो रहा है यहाँ पे। अब यहाँ पे भी आप देखोगे तो आप सभी को पता है पहले आया था जीटी गयासुद्दीन तुगलक, फिर आया था मोहम्मद बिन तुगलक और उसके बाद फिरोज शाह तुगलक। तो ये स्टेटमेंट भी गलत हो जा रहा है, तो केवल और केवल पहला स्टेटमेंट सही है। तो देखिए इस तरीके के क्वेश्चन भी बनते हैं, इसलिए मैं बार बार बोलती हूँ कि सीक्वेंस याद रखो, जो इंपॉर्टेंट राजा है उनका सीक्वेंस आपको पता होना चाहिए, जिससे आप एटलीस्ट इस तरीके के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। दूसरा है चंगेज खान, जो कि मंगोल का रूलर था, वो कब मरा? चंगेज खान की डाई कब हुई, कब वो डेथ हुआ उसका? तो 1227 में, मतलब 1227 में, ऑप्शन 4। चलो इसको सीक्वेंस में लगाना है, ये दिल्ली सल्तनत के बारे में है। Which of the following sequence is correct with respect to the Delhi Sultanate? तो दिल्ली सल्तनत के रिस्पेक्ट में कौन सा यहाँ पे करेक्ट है? तो देखिएगा दिल्ली सल्तनत यहाँ पे मुझे लगता है ये आंसर इसने गलत दिया, क्योंकि राजपूत जो हैं वो तो कभी दिल्ली सल्तनत का हिस्सा थे ही नहीं, तो ये ssc ने गलत आंसर दिया है, तो हमको इससे कोई मतलब नहीं, हम तो अपने आंसर पे जाते हैं। जैसे कि इस बच्चे ने 2 लगाया था तो हम 2 को देखते हैं, तो बिल्कुल सही बात है, मैंने आपको सिखाया दिल्ली सल्तनत में 5 डायनेस्टी थी। फर्स्ट नंबर पे स्लेव आई थी, स्लेव के बाद आपके खिलजीज आए थे, है ना, स्लेव के बाद खिलजीज थे, खिलजीज के बाद आपके तुगलक, तुल-, तुगलक के बाद सैयद और सैयद के बाद लोधी थे। तो कोई ऐसा सेट हो रहा है क्या? खिलजी, लोधी, सैयद, ये तो गलत है। तुगलक, खिलजी, सैयद, ये भी गलत है। आई थिंक ये क्वेश्चन ही गलत है। देखो राजपूत का कोई मतलब नहीं है ये सब, तो मुझे लग रहा है पूरा क्वेश्चन ही गलत है, कोई भी आंसर मैच हो नहीं रहा है। जो भी आपको सीक्वेंस पता होना चाहिए, बाकी तो एलिमिनेट हो ही जाएगा अगर गलत क्वेश्चन होगा तो। नेक्स्ट बात करेंगे औरंगजेब, जो कि लास्ट पावरफुल रूलर होता है Mughal Sultanate का, वो कब मरता है? तो आंसर हो जाएगा 1707 में, 1707, option number 3 is the right answer. Next है who was considered as the last powerful Mughal ruler of India. तो अभी मैंने बताया था कौन है, औरंगजेब है। औरंगजेब के बारे में हम अपकमिंग वीडियो में discuss कर रहे होंगे। नेक्स्ट है Mirza Kamran was the brother of which Mughal emperor. तो मैंने आपको बताया था कि बाबर की डेथ के बाद हुमायूं गद्दी पे बैठता है, बट हुमायूं बहुत दयालु नेचर का है और उसने अपने चारों भाइयों को, मतलब तीनों और भाइयों को सल्तनत डिवाइड कर दी। तो ये जो कामरान होता है वो हुमायूं का ही ब्रदर होता है। ऑप्शन ए बिल्कुल सही हो जाएगा। Ajmer become the Suba headquarter under the, तो अजमेर किसके अंदर एक हेडक्वार्टर था? तो आंसर हो जाएगा मुगलों के अंदर। दिल्ली सल्तनत वालों का अजमेर से कोई लेना देना नहीं, और पल्लव और चोलों का भी कोई लेना देना अजमेर से नहीं था। नेक्स्ट बात करेंगे, who among the following had written Kitab ul Hind. Kitab ul Hind किसने लिखी है? तो अल बरुनी, अल बरुनी की पुस्तक का नाम है किताब उल हिंद। ऑप्शन नंबर 3 बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। Which of the following is the meaning of pishtaq in the context of medieval Indo Islamic architect? इसका क्या मतलब है? तो यहाँ पे आप लोगों ने जो Mughal आर्किटेक्ट देखे होंगे, इस्लामिक आर्किटेक्ट देखे होंगे, या ताजमहल देखा है, या फिर कोई भी आपने इस्लामिक आर्किटेक्ट देखे, तो कुछ इस तरीके से गेटवे बनाया आपको दिखाई देता है। इसी गेटवे को पिस्ताक कहा जाता है। ऑप्शन नंबर 4 यहाँ पे करेक्ट है। अब यहाँ पे इसका स्क्रीनशॉट लेके ये चारों बातों को रट लेना है, ठीक है। कैसे भी रटो वो आपका हेडेक है, बट इनको रटना है क्योंकि ये चारों के चारों आपके इस्लामिक आर्किटेक्ट है। ताजमहल जो कि शाहजहां ने बनवाया था, अपनी वाइफ मुमताज महल की याद में बनाया था, 1632 से 1653 में इसका काम कंप्लीट हुआ था। आगरा में लोकेटेड है और वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। यूनेस्को ने इसे 1983 में वर्ल्ड हेरिटेज साइट बनाया है। रेड फोर्ट आपका लाल किला, तो जो लाल किला है वो भी शाहजहां ने बनवाया था 1618 में। Okay, and when he decided to move the capital from Agra to Delhi, और इसको भी वर्ल्ड हेरिटेज साइट का तमगा मिला हुआ है 2007 में। जामा मस्जिद, जामा मस्जिद भी शाहजहां ने दिल्ली में बनवाई थी 1656 में। एंड बादशाही मस्जिद, तो बादशाही मस्जिद बनवाई थी औरंगजेब ने। औरंगजेब ने बादशाही मस्जिद का निर्माण करवाया था 1633 में। It was the largest mosque in the world और ये लाहौर में लोकेटेड है। कहाँ पर है? लाहौर में। ओके, तो ये चारों आर्किटेक्ट इस्लामिक आर्किटेक्ट है, आपको याद रखना है, चारों के चारों बड़े इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, इनमें से इनकरेक्ट सीक्वेंस क्या है? तो सबसे को पता है कि सबसे पहले बाबर गद्दी पे बैठता है, बाबर का बेटा हुमायूं गद्दी पे, हुमायूं के बाद अकबर, अकबर के बाद आपका कौन बैठता है? सलीम, जिसको आप Jahangir कहते हैं, फिर शाहजहां बैठता है। ऐसा ही होता है ना। तो इन्हीं को आपको अरेंज करना। इनकरेक्ट सीक्वेंस कौन सा है? तो अकबर, Jahangir, शाहजहां, ये तो ठीक है। बाबर, हुमायूं, अकबर, ये भी सही कहानी है। अकबर, शाहजहां और Jahangir, ये पिक्चर थोड़ी सी गलत हो जाती है। बाकी Jahangir, शाहजहां और फिर औरंगजेब, तो बिल्कुल ये छह राजाओं के नाम आपको याद रखने। मैंने पहले ही वीडियो में बताया था, इन्हें ग्रेट mughal कहा जाता है और ग्रेट mughal से ही क्वेश्चन एग्जाम में फ्रेम होते हैं। तो बाबर, हुमायूं, अकबर, Jahangir, शाहजहां और औरंगजेब, तो तीसरा स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, इसलिए मैं ये आपको राजाओं का जो सीक्वेंस है वो याद करवाती हूँ। नेक्स्ट है अलाई दरवाजा। अलाई दरवाजा कहाँ पर है ये? अलाई दरवाजा बेसिकली एक गेटवे है, एक द्वार है कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद दिल्ली का, जिसको कंस्ट्रक्ट किया था किसने? अलाउद्दीन खिलजी ने। तो खिलजी वाला वीडियो देख लेना अगर नहीं देखा है तो।
नेक्स्ट है मेहरुनिसा, जिसे नूर जहां के नाम से जाना जाता है, ये किसकी पत्नी थी? तो मेहरुनिसा जिसे नूर जहां कहते हैं, तो नूर जहां Jahangir की वाइफ है। नूर जहां किसकी वाइफ है? Jahangir की वाइफ है। और मुमताज किसकी वाइफ है? शाहजहां की वाइफ है। तो मुमताज और नूर जहां से क्वेश्चन एग्जाम में भर भर के मिलते हैं आपको, तो याद रखेंगे नूर जहां वाइफ होती है Jahangir की और मुमताज वाइफ होती है शाहजहां की, और मुमताज की याद में ही ताजमहल है, ठीक है। बैटल ऑफ चौसा, चौसा का युद्ध हुमायूं और शेर शाह सूरी के बीच में होता है और सूरी सल्तनत की शुरुआत होती है। Option number three is the right answer. इनमें से कौन सा मॉन्यूमेंट कुतुब मीनार कॉम्प्लेक्स का पार्ट नहीं है? Not a part of Qutub complex. तो कुतुब मीनार का कॉम्प्लेक्स उसमें क्या क्या है? तो कुतुब मीनार है, ऑब्वियस सी बात है। इसके अलावा कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद है जिसका दरवाजा क्या है? अलाई दरवाजा है। लेकिन बुलंद दरवाजा तो मैंने आपको सिखाया है, अकबर जब, अ, गुजरात विजय पे गया था और विक्ट्री हासिल की थी, उसके बाद उसने बुलंद दरवाजा और फतेहपुर सीकरी बनवाया था। तो ऑप्शन फोर कहाँ से कुतुब मीनार का कॉम्प्लेक्स का हिस्सा होगा? ऑप्शन फोर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। Who among the following first translate to Bhagavad Gita into English? किसने भगवत गीता को इंग्लिश में ट्रांसलेट किया था? तो आंसर हो जाएगा चार्ल्स बिल्किंस। चार्ल्स बिल्किंस ने भगवत गीता का इंग्लिश भाषा में ट्रांसलेट किया था। ये सारे प्रश्न जो है वो ssc के हैं, इसलिए स्क्रीनशॉट लगाया है, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे हम, Who among the following was not a member, not a minister of Cabinet Mission Plan in 1946? मैंने पूरी modern history to the point cover की है, आपको बताना है कि कैबिनेट मिशन प्लान 1946 में कौन यहाँ पे शामिल नहीं था। तो तीन व्यक्ति शामिल थे, पैथिक लॉरेंस और sir Stafford Cripps and Alexander. यहाँ पे बेबल साहब कहाँ से आ गए? तो ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। खनवा का युद्ध, खनवा का युद्ध बाबर लड़ता है राणा सांगा के साथ। कब लड़ता है? 1527 में। मैंने आपको याद आया है, पहले बाबर आता है भारत और भारत में आके क्या करता है? पानी पीता है। पानी पीने के बाद क्या करता है? खाना खाता है। उल्टा व्यक्ति है, पहले खाना नहीं खाया, पहले पानी पिया फिर खाना खाया, उसके बाद चांद को देखा और फिर घर गया और फिर वो मर गया। ये बताया था, ये चारों बैटल आपको याद रखने, पानीपत का बैटल, खनवा का बैटल, चंदेरी का बैटल और घग्गर का बैटल। ओके, नेक्स्ट है आईने अकबरी के ऑथर कौन है? तो अबुल फजल ने आईने अकबरी लिखी है। Option number third is the right answer. ठीक, नेक्स्ट है फतेहाबाद डिस्ट्रिक्ट जो है वो किसने बनाई है, किसके नाम पे रखी है? तो बेसिकली देखो, मैंने आपको जब फिरोज शाह तुगलक के बारे में बताया था तो मैंने बताया था कि चार शहरों का निर्माण इसने कराया था जिसमें हिसार भी शामिल है। तो option number one is the right answer. Next है दीन-ए-इलाही धर्म की शुरुआत किसने की थी? दीन-ए-इलाही धर्म की शुरुआत अकबर ने की थी और इसके पंद्रह फॉलोवर्स थे जिनमें से एक कौन था? बीरबल था। ओके, ये भी मैंने discuss किया है।
ठीक, तो ये रूलर है बाबर, हुमायूं, अकबर, Jahangir, शाहजहां, औरंगजेब और लास्ट है बहादुर शाह जफर। तो ये जो ग्रेट मुगल्स हैं इनके ऊपर डिस्कशन करना है। तो आज हमारा डिस्कशन Jahangir और शाहजहां पे रहने वाला है। अपकमिंग वीडियो में हम औरंगजेब के बारे में बात करेंगे। इसके पहले दो पार्ट मैंने discuss किए हैं, पहले पार्ट में बाबर और सेकंड पार्ट में हुमायूं और अकबर की कहानी मैंने आपको to the point with PYQ cover कराई है। ओके, तो स्टार्ट कर लेते हैं हम Jahangir के बारे में। तो Jahangir का जो टाइम पीरियड है वो 1605 से लेकर 1627 के बीच का है। एक्चुअली अकबर गया था शेख सलीम चिश्ती की दरगाह पे और वहां पे जाके बहुत मन्नतें की, दुआएं मांगी, उसके बाद Jahangir का जन्म हुआ था, इसलिए इसका नाम जो है वो सलीम रखा था। ठीक है, इसलिए यहाँ पे सूफी सेंट से जब मन्नतों के बाद, अ, सलीम पैदा हुआ था, Jahangir पैदा हुआ था, इसलिए इसका नाम क्या रखा था, सलीम रखा था। और फतेहपुर सीकरी में चिश्ती साहब की दरगाह भी अकबर ने ही बनाई थी। तो after a long and patient wait with the blessing of great Sufi saint Muhammad Salim Chishti, Akbar was blessed with son from his wife Maryam ur Zamani in 1569. तो सूफी संत अकबर यहाँ पे, अ, सम्मान देने के लिए सूफी संत को अकबर ने बिल्ड किया था चिश्ती दरगाह फतेहपुर सीकरी में और अपने बच्चे का नाम रखा था सलीम। और Jahangir का मतलब होता है जिसने पूरे वर्ल्ड को कॉन्कर कर लिया हो, पूरे वर्ल्ड को जीत लिया हो, Jahangir, ये नाम इसका यहाँ पे रखा था। अकबर की डेथ होने के बाद अकबर का जो उत्तराधिकारी होता है, जो सक्सेसर होता है, जो गद्दी पे बैठता है, वो Jahangir होता है। ठीक है, अब यहाँ पे आपको अकबर के यहाँ पे अगर देखोगे तो दो नाम देखने को मिलेंगे, खुसरो और एक खुर्रम, है ना। तो ये दोनों नाम आपको थोड़े से याद रखने हैं। To come on the throne he had a ruthlessly fight his son, own son Khusro. तो यहाँ पे Jahangir का ही बेटा होता है खुसरो और Jahangir का ही बेटा होता है खुर्रम, और खुर्रम ही बाद में जाके शाहजहां बनता है। तो खुसरो के साथ Jahangir अपने खुद के बेटे के साथ, खुसरो के साथ Jahangir की फाइट भी होती है। ठीक है, और खुसरो को मदद कौन कर रहा होता है, तो सिख गुरु, गुरु अर्जुन देव जो है वो यहाँ पे खुसरो की मदद कर रहे होते हैं फाइट अगेंस्ट Jahangir. तो Jahangir को बड़ा गुस्सा आता है, तो इसलिए Jahangir गुरु अर्जुन देव को मरवा देता है। तो याद रखेंगे, अर्जुन देव, गुरु अर्जुन देव को मरवाने का काम किसने किया था, Jahangir ने किया था। क्यों? क्योंकि इसके बेटे खुसरो को वो सपोर्ट कर रहे थे, और खुसरो कौन है, Jahangir का बेटा है, जिसके साथ Jahangir खुद फाइट कर रहा है। Jahangir के दो बेटे याद रखने हैं, एक खुसरो और एक खुर्रम, और खुर्रम ही आगे जाके शाहजहां बनने वाला है। ठीक है, अगली बात करते हैं, In 1608 Ahmednagar in Deccan has declared, had declared independent under Malik Ambar. तो मलिक, जब Jahangir का रूल था उस समय मलिक अंबर ने जो दक्कन में अहमदनगर है, अहमदनगर आपने न्यूज भी देखी होगी ना, अहमदनगर, अ, जिसका नाम चेंज करके अहिल्याबाई होलकर के नाम पे रख दिया जाएगा, है ना, ऐसा कि महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने कहा है। तो अहमदनगर दक्कन में इसे इंडिपेंडेंट डिक्लेयर कर दिया था मलिक अंबर ने 1608 में। आइए अब इसकी शादियों के बारे में बात कर लेते हैं, क्या-क्या पढ़ना पड़ता है, है ना, किस किस की शादियां पढ़नी पड़ती हैं, चलो देख लेते हैं।
तो jahangir, jahangir ने शादी की थी नूरजहां से। नूरजहां का मतलब होता है लाइट ऑफ द वर्ल्ड, ठीक है। Being, uh, being a great lover of art and beauty, Jahangir fell in love with a young widow of his own Mughal officer. Mughal officer की ही विडो थी, mughal ऑफिसर मर गया था, उसकी जो विधवा वाइफ थी ना, उसकी ब्यूटी से बहुत ही घायल हो चुके थे jahangir और उससे शादी की, ठीक है ना, जिसका नाम था मेहरुनिशा। मेहरुनिशा को नूरजहां का टाइटल किसने दिया था? jahangir ने ही दिया था। और नूरजहां जो है बहुत पावरफुल लेडी थी, वो ही पूरा जब, अ, वाइफ बन गई थी ना वो, उसके बाद पूरा का पूरा Mughal Sultanate को रूल करने का काम कौन कर रही थी? नूरजहां ही कर रही थी। एक और बेगम थी, एक और वाइफ थी यहाँ पे jahangir की, जिनका नाम था मानबाई। और मानबाई कौन थी? जो आमेर के राजा थे ना, आमेर के राजा भगवान दास, भगवान दास की डॉटर थी मानबाई। तो मानबाई भी jahangir की वाइफ थी और उनका ही बेटा था खुसरो। उनका ही बेटा कौन था? खुसरो। इसके अलावा मारवाड़ किंग उदय सिंह की डॉटर थी, उदय सिंह की बेटी थी जगत गोसाई और जगत गोसाई का बेटा था खुर्रम। तो याद रखेंगे मानबाई का बेटा था खुसरो और उदय सिंह की जो डॉटर है जगत गोसाई, जगत गोसाई का बेटा है खुर्रम और खुर्रम ही जो है वो आगे जाके शाहजहां बनने वाला है। तो याद रखेंगे शाहजहां की वाइफ का नाम क्या है? जगत गोसाई है। और खुसरो की वाइफ का, खुसरो की मदर का नाम क्या था? शाहजहां की, अ, मदर का नाम है जगत गोसाई और खुसरो की मदर का नाम है मानबाई। और मेहरुनिसा, ये तीनों कौन है? वाइफ है jahangir की। इन तीनों वाइफ का नाम आपको याद रखना है, एग्जाम में पूछा जाता है। तो रियल नेम नूरजहां का आपको पता चल चुका है, मेहरुनिसा है। 1594 में इसकी शादी हुई थी अली कुली बेग से और अली कुली बेग जो है, जिनको शेर का टाइटल दिया था jahangir ने, वो मर जाते हैं एक बैटल में और उनकी डेथ के बाद फिर नूरजहां से शादी कर लेता है कौन? jahangir 1611 में। और jahangir ने ही नूरजहां को नूर महल या नूरजहां का टाइटल यहाँ पे दिया था। Jahangir also issue silver coin. Jahangir ने सिल्वर कॉइन भी इशू किए थे जिसमें नूरजहां का नाम प्रिंट था। अब नूरजहां की मदर थी असमत बेगम। याद रखेंगे वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, नूरजहां की मदर का नाम क्या है? असमत बेगम है। और असमत बेगम वही है जिन्हों, जिन्होंने गुलाब की जो पत्तियां हैं उससे इत्र बनाने का फॉर्मूला इजाद किया था, invented a method to extract perfume from roses. तो आपको यहाँ पे असमत बेगम का नाम भी याद रखना है। डन। नूरजहां की मदर का नाम है असमत बेगम। नेक्स्ट है कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट, जैसे कि मैंने कहा था खुसरो की मदद कर रहे थे कौन? गुरु अर्जुन देव। तो गुरु अर्जुन देव को मरवाने का काम किसने किया था? jahangir ने किया था। jahangir के दरबार में आप देखेंगे तो कुछ, अ, कई, कई फॉरेनर जो है वो विजिट पे आए थे। तो यहाँ पे कुछ ब्रिटिशर्स भी भारत में आए हुए थे इसके दरबार में, captain Hawkins and Thomas Roe. इन दोनों के बारे में एग्जाम में भर भर के क्वेश्चन मिल जाएंगे। Captain Hawkins and Thomas Roe visited जहां, jahangir court. Thomas Roe जो है वो फरमान लेकर आया था to setting up a English factory at Surat, ठीक है। तो इंग्लिश फैक्ट्री मतलब ब्रिटिशर्स की फैक्ट्री सूरत में सेटअप करने, करने का फरमान कौन लेकर आया था? थॉमस रो लेकर आया था। थॉमस रो देखो ये jahangir के कोर्ट में आपको देखने को मिल जाएगा।
अभी हम एमसीक्यू करेंगे ना तो और ज्यादा पॉइंट्स क्लियर हो जाएंगे। नेक्स्ट बात करेंगे jahangir. Jahangir ने एक जंजीर बनवाई थी, जंजीर अदालत एट आगरा फोर्ट, जिसका मतलब था रॉयल जस्टिस और इक्वल जस्टिस प्रोवाइड करना अपनी जनता को। मेहताब खान, मेहताब खान कौन था? मिलिट्री जनरल था और इसने अगे इसके jahangir के अगेंस्ट जो है वो विद्रोह किया था, रिवॉल्ट किया था। Jahangir ने अपनी खुद की ऑटोबायोग्राफी मतलब आत्मकथा लिखी, जैसे कि बाबर ने ऑटो ऑटोबायोग्राफी लिखी थी ना, बाबर नामा, तो जो कि बाबरी, वैसे ही यहाँ पर jahangir ने पर्शियन लैंग्वेज में अपनी ऑटोबायोग्राफी लिखी जिसका नाम है तुजुक ए जहांगीरी, आत्मकथा इसने लिखी है। इसने यहाँ पे एक नया सिस्टम इंट्रोड्यूस किया था विच इज दू अस्फा सिह अस्फा सिस्टम। अब ये क्या सिस्टम है? बेसिकली जो मनसबदारी सिस्टम चली आ रही थी ना, उसका ही एक मॉडिफिकेशन वर्जन जो था वो ये सिस्टम था। इसका मतलब है दू अस्फा का मतलब ऐसा ट्रूप जिसके पास दो घोड़े हों और सी अस्फा मतलब ऐसा ट्रूप जिसके पास तीन घोड़े हों। तो ऐसा सिस्टम यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया गया था। अब हुआ क्या था, क्लाइमेट चेंज जैसे कि अभी हो रहा है, उस समय भी क्लाइमेट चेंज हो रहा था, गर्मी बढ़ने लगी होगी उत्तर भारत में, तो उसने सोचा कि चलो कश्मीर आते, वहां पे थोड़ा सा ठंडा माहौल मिलेगा। तो ही was shifted to Kashmir for a change of environment. वो वहां पे चला गया, लेकिन वहां पे जाने के बाद बहुत स्ट्रेस रहने लगा, डिप्रेस रहने लगा। फिर उसने सोचा कि नहीं यार वापस चलते हैं अपने एरिया। तो वापस आ रहा था, jahangir डाई नियर लाहौर, लाहौर के पास जब वो कश्मीर से आ रहा था लाहौर के पास jahangir मर जाता है। तो लाहौर में ही इसकी कब्र है। तो jahangir की टॉम कहाँ पर है? Jahangir की टॉम आपको लाहौर में देखने को मिलेगी। और jahangir के बाद उसका जो बेटा है ना खुर्रम, वही जगत गोसाई वाला, वो खुर्रम जो है वो 28 ऑफ नवंबर 1627 में गद्दी पर बैठता है। गद्दी पर बैठता है मतलब Shah Jahan जो है वो अगला दिल्ली सल, Mughal Sultanate, सॉरी Mughal Sultanate का बादशाह बनता है, दिल्ली की गद्दी में बैठता है। ओके, चलो आगे बात कर लेते हैं हम। Jahangir started writing his autobiography name Tuzuk e Jahangiri. इसने स्टार्ट किया था, लेकिन कंप्लीट देखिएगा मोती बिंद खान ने कंप्लीट किया है। ये मर गया था, लाहौर से लौट रहा, लाहौर कश्मीर से लौट रहा था, लाहौर में मर गया। तो उसके बाद इसकी जो ऑटोबायोग्राफी है ना वो, अ, मोती बिंद खान ने कंप्लीट की है। ठीक है, he gave title of Pandit Raj to the Sanskrit poet Jagannath. तो जगन्नाथ जो कि एक संस्कृत पोएट थे, उनको पंडित राज का टाइटल भी jahangir ने दिया था। अब जो ट्रेवलर्स थे जो कि jahangir के समय आए थे, उनके ऊपर एक नजर डालते हैं हम। सबसे पहले है हॉकिंस। तो यहाँ पे जो विलियम हॉकिंस था वो एम्बेसडर था किंग जेम्स वन का और jahangir के दरबार में आया था। बहुत अच्छा पर्शियन वर्शियन भी अच्छे से जान लेता था, इसलिए jahangir ने इसको इंग्लिश खान का टाइटल दिया था। इंग्लिश खान का टाइटल किसने दिया था? Jahangir ने दिया था। किसको दिया था? हॉकिंस को दिया था। किसका एम्बेसडर था? किंग जेम्स वन का एम्बेसडर था। फिर थॉमस रो ये फरमान लेकर आया था सूरत में फैक्ट्री बनाने का। अब ऐसा नहीं कि केवल ब्रिटिशर्स आ रहे थे इसके पास, उस समय और भी यूरोपियन कंपनीज थी। तो डच का भी यहाँ पर एक एम्बेसडर आता है jahangir के कोर्ट में, जिसका नाम होता है फ्रांसिस्को पेल्सर्ट। ये डच एम्बेसडर है। नेक्स्ट है विलियम फिंच और एडवर्ड टेरी। ये सभी वो ट्रेवलर्स हैं, यूरोपियन ट्रेवलर्स जो कि jahangir के कोर्ट में आए थे, jahangir के समय भारत आए हुए थे। अब बात करते हैं आर्किटेक्ट के बारे में। Jahangir ने हमारी कंट्री में कौन-कौन सी बिल्डिंग या मस्जिद बनवा दी है।
सबसे पहली बात, इसने मोती मस्जिद बनवाई लाहौर वाली, क्योंकि एक मोती मस्जिद आपको दिल्ली वाली भी मिलती है, एक लाहौर वाली भी मिलती है, है ना। जैसे कि शालीमार गार्डन है तो एक कश्मीर वाला भी मिलता है और एक आपको, अ, पाकिस्तान वाला शालीमार गार्डन भी मिलता है। तो इससे बहुत कंफ्यूजन है, है ना, तो इसलिए आपको आराम से अच्छे से पढ़ना है। तो हम बात करेंगे मोती मस्जिद लाहौर में। मोती मस्जिद लाहौर में बनवाई थी किसने? Jahangir ने। और ये कश्मीर गया था तो जो गार्डन बनवाएगा ये कश्मीर में बनवाएगा, तो शालीमार गार्डन और निशांत गार्डन, शालीमार गार्डन और निशांत गार्डन कश्मीर में Jahangir ने बनवाए थे। ठीक, नेक्स्ट बात करते हैं इत्मदुल्ला का मकबरा। इत्मदुल्ला का मकबरा नूरजहां ने बनवाया था। मिर्जा ग्यास बेग, मिर्जा ग्यास बेग जो कि नूरजहां के फादर थे, और जब उनकी डेथ हो गई थी तो नूरजहां ने अपने फादर की याद में इस मकबरे को बनवाया था। And this was the first building जो कि कंप्लीटली व्हाइट मार्बल से बनी है। ठीक, फिर Jahangir का मकबरा, अब Jahangir तो मर गया, Jahangir का मकबरा जो है वो लाहौर में है, रावी नदी के किनारे है और नूरजहां ने बनवाया है। नूरजहां इसकी वाइफ थी। नेक्स्ट है जो दीवारों पे पेंटिंग करना है और अलग-अलग कलर से फ्लोरा डिजाइनिंग करनी है, ये सारे काम जो हैं वो Jahangir ने ही अपने समय पे शुरू किए थे। तो चित्रकारी का, चित्रकारी का जो स्वर्णिम काल कहलाता है, गोल्डन एरा कहलाता है paintings का, वो Jahangir का पीरियड कहलाता है। जबकि आर्किटेक्ट का जो गोल्डन एरा है वो आपको Shah Jahan के समय देखने को मिलेगा। आप देखेंगे कितनी सारी इंपॉर्टेंट, अ, बिल्डिंग्स हैं, ताजमहल वगैरह, वो सब किसने बनवाई है? Shah Jahan ने बनवाई है। तो आर्किटेक्ट का जो गोल्डन एरा है वो Shah Jahan का समय है और पेंटिंग का जो गोल्डन एरा है वो Jahangir का समय माना जाता है। ठीक है ना। नेक्स्ट बात कर लेते हैं डिवाइन लाइट। वो राजा बैठा है उसके पीछे वो व्हाइट कलर का सर्कल है, डिवाइन लाइट, ये सब कार्यक्रम Jahangir ने ही शुरू करवाए थे। ठीक है, आइए हम कुछ क्वेश्चन देखेंगे तो आपको कुछ पेंटर्स वगैरह के नाम भी यहाँ पे सीखने को मिल जाएँगे। पहले हम सारा Jahangir के बारे में देख लेते हैं, फिर हम Shah Jahan पे भी डिस्कशन करने वाले हैं। यहाँ पे पूछा है Who of the following was sent first by the East India Company in the court of Jahangir? तो कोर्ट ऑफ Jahangir में किसको भेजा था? तो याद आ गया किसे भेजा था? हॉकिंस को, इंग्लिश मैन को भेजा था, इंग्लिश खान, इंग्लिश खान को भेजा था। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है दू अस्फा एंड साई अस्फा, ये सिस्टम किसने शुरू किया था? तो ये सिस्टम Jahangir ने शुरू किया था, जिसके पास दो घोड़े हैं, जिसके पास तीन घोड़े हैं, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, in whose reign was the Treaty of Chittor sign between the Mughal and the Rana of Mewar? तो ट्रिटी ऑफ, uh, ट्रिटी ऑफ चित्तूर किसके बीच में साइन हुई थी? Mughal राजा Jahangir और राणा ऑफ मेवाड़ के बीच में ये ट्रिटी साइन हुई थी। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और ये ट्रिटी साइन हुई थी 1615 एडी में, 1615 एडी में इस ट्रिटी को साइन किया गया था। नेक्स्ट है इंग्लिश खान का टाइटल किसे दिया था? तो विलियम हॉकिंस को दिया था। किसने दिया था? Jahangir ने दिया था। ऑप्शन भी बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट है Sir Thomas Roe and ambassador of James one of England came to India in year. तो सर थॉमस रो कब आए थे भारत?
तो ऑब्वियस सी बात है 1500 में तो नहीं आए होंगे किसी हालत में। कब आए थे ये? 1615 एडी में आए थे और फरमान लेकर आए थे कि सूरत में फैक्ट्री बनाने की परमिशन दो। Which British ambassador come behind Jahangir from Ajmer to Mandu? हम्म, कौन सा ऐसा ब्रिटिश एम्बेसडर है जो jahangir के पीछे पीछे अजमेर से मांडू तक आ गया था? तो वो है थॉमस रो, क्योंकि भाई फैक्ट्री बनाने की परमिशन लेनी है, पीछा तो करना पड़ेगा राजा का। ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ओके, तो ये कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट्स हैं, आप देख सकते हैं। कैप्टन हॉकिंस 1608 से 1611 तक का समय है। सर थॉमस रो 1615 1616 का समय है, jahangir कोर्ट में विजिट किया था। और प्रोडक्शन ऑफ टबैको स्टार्ट कब हुआ था? jahangir के समय ही हुआ था, तंबाकू का प्रोडक्शन भारत में। नेक्स्ट है डच ट्रेवलर जो jahangir के समय आया था, अभी सिखाया था मैंने, कौन है? फ्रांसिस्को पेल्सरेट, ऑप्शन डी। ओके, jahangir को कहाँ पे दफनाया गया, कहाँ पे इसकी कब्र है? आंसर हो जाएगा लाहौर में है, रावी नदी के किनारे, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, हम्म, अब हम पेंटर्स के बारे में बात करते हैं। Mughal painting reach its zenith under, मतलब सबसे ज्यादा mughal painting का विकास किसके समय हुआ था? तो मैंने बताया है jahangir के समय सबसे अधिक चित्रकला विकसित हुई थी। यहाँ पर देखिए ये सारे के जो paintings दिख रही है ना, ये सारे की सारी paintings जो हैं वो आपके jahangir के पीरियड की हैं। jahangir के दरबार में कई सारे इंपॉर्टेंट पेंटर थे, अभी उनके बारे में हम बात करते हैं। और वो एनवायरनमेंट, इसका जो ट्रीज हैं, डिफरेंट बर्ड्स हैं, उनकी पेंटिंग बनाया करते थे। इनफैक्ट आप लोगों ने डोडो के बारे में सुना होगा ना, जो कि एक्सटेंड हो चुका है। डोडो एक बर्ड है जो कि एक्सटेंड हो चुका है, उसकी पेंटिंग भी jahangir के दरबार में, मतलब उस समय एग्जिस्ट करता होगा, तो उस समय की paintings भी यहाँ पे देखने को मिलती हैं। तो आइए हम बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है नादिर उल असरा। नादिर उल असरा एक पेंटर है, jahangir ने किसे इस, किस पेंटर को ये टाइटल दिया है? तो आंसर हो जाएगा मंसूर। मंसूर कौन है? jahangir के समय का पेंटर है जिसको jahangir ने टाइटल दिया है नादिर उल असरा। और ये जो पेंटर है ना, ये miracle of the age, Nadir ul Asra का मतलब है मिरेकल ऑफ एज। और ये अपनी paintings में एनिमल और बर्ड्स की पिक्चर बनाता था। इसकी बहुत ही फेमस पेंटिंग है साइबेरियन क्रेन की, डोडो की, ठीक है। तो ये सारी paintings जो दिखाई थी ना अभी, वो मंसूर की पेंटिंग है। ये सारी पेंटिंग कौन की थी? मंसूर भाई साहब की पेंटिंग थी जो अभी दिखाई थी, ठीक है। Next, Khusro was son of which Mughal emperor? तो खुसरो किसका सन था? खुसरो किसका सन था? याद कर लो, jahangir का बेटा है शाहजहां, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है इतमद उद्दौला, इतमद उद्दौला टॉम आगरा में किसने बिल्ड करवाई थी? तो ये व्यक्ति किसके, किसकी याद में? तो यहाँ पे मिर्जा ग्यास बेग जो कि फादर है नूरजहां के, तो ये टॉम भी कौन बनवाएगी? नूरजहां बनवाएगी। ऑप्शन भी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा आगरा में। This is a question of the day. पहला क्वेश्चन ये है, वीडियो के एंड में एक और क्वेश्चन मिलेगा, दोनों क्वेश्चंस के आंसर आप हमें कमेंट सेक्शन में देंगे और रिप्लाई भी मैं आपको वहीं पे कर दूंगी। लिखा है कि which Sikh guru was killed on the order of Jahangir. Jahangir के ऑर्डर पे कौन से सिख गुरु को मार दिया गया था? गुरु अंगद देव, गुरु अर्जुन देव, गुरु तेग बहादुर या गुरु गोविंद सिंह?
इस प्रश्न का आंसर आप हमें कमेंट सेक्शन में देना। आइए अब हम बात करते हैं शाहजहां के बारे में। शाहजहां पांचवें mughal रूलर, 1627 से 15, 1658 तक का इनका समय है, ठीक है। इनका ओरिजिनल नाम होता है शहाबुद्दीन मोहम्मद खुर्रम। बाद में ये खुर्रम ही जो है वो शाहजहां बनते हैं और इनकी जो आ, मतलब मदर होती है उनका नाम जगत गोसाई होता है। Jahangir के बाद गद्दी पे बैठते हैं 1628 में शाहजहां, ठीक है। शाहजहां की एक वाइफ होती है जिनका नाम होता है मुमताज महल, लेकिन जब वो गद्दी पे बैठते हैं उसके कुछ समय बाद ही उनकी वाइफ की डेथ हो जाती है 1631 में, और उनकी ही याद में फिर ताजमहल का काम ये शुरू कर देते हैं आगरा में। ओके, अब इनकी दक्कन पॉलिसी बहुत सक्सेसफुल रही है। दक्कन याद आया, दक्कन अहमदनगर इंडिपेंडेंट घोषित कर दिया था Jahangir के समय अमर मलिक, अ, मालिक अंबर ने। तो अब यहाँ पे दक्कन पॉलिसी है, वापस से अहमदनगर में अपनी फोर्सेस भेजता है और वापस से उन सारे एरिया को एनेक्स करने का काम करता है। His Deccan policy was more successful, he defeated the forces of Ahmednagar and annex it. Bijapur and Golconda sign a treaty with the emperor. अब यहाँ पे देखो शाहजहां ने बीजापुर और गोलकुंडा के साथ ट्रिटी साइन की है, इन्हें एनेक्स नहीं किया। आने वाले समय में जब हम औरंगजेब के बारे में बात करेंगे ना, तो औरंगजेब ने बीजापुर और गोलकुंडा को एनेक्स किया था। तो दोनों प्रश्नों में अंतर है। ट्रिटी साइन की थी शाहजहां ने, लेकिन दोनों एरियाज को साउथ इंडिया के बीजापुर और गोलकुंडा को एनेक्स करने का काम, उन पे कब्जा करने का काम औरंगजेब करता है, ठीक है। इसके अलावा इसने अपनी कैपिटल जो है उस समय आगरा से शिफ्ट कर लिया था शाहजहानाबाद, दिल्ली शाहजहानाबाद में इसको शिफ्ट कर लिया था। It was a new addition to the old residential city of Delhi. इसने रेड फोर्ट बनवाया, जामा मस्जिद बनवाई, चांदनी चौक बनवाया। Shah Jahan defeated Shivaji father Shahaji Bhosle. तो शाहजी भोसले को भी हराने का काम शाहजहां ने किया था। शाहजहां के समय शाहजी भोसले थे और जब औरंगजेब का पीरियड आता है तो उस समय खुद शिवाजी महाराज होते हैं। आगे बात करते हैं, अब यहाँ पे जो सलाम करने की व्यवस्था थी ना कि आप mughal कोर्ट में आ रहे हो तो आप ग्राउंड को किस करोगे, तो ये सारे सिस्टम्स को इसने शाहजहां ने कंटिन्यू किया, जिसको हम जमीन, जमीन बोस कहते थे, ठीक है। अब जब मतलब ये जिंदा था लेकिन बीमार हो गया था, और बीमार होने के बाद इसके चार बेटे थे और चारों बेटे आपस में गद्दी के लालच के लिए लड़ने लगे। मतलब बैटल ऑफ जो वॉर ऑफ सक्सेशन है इसके जिंदा रहते हुए हुई थी। चार बैटल आप देखेंगे, battle of Dharmad, battle of Samugarh, battle of Khasbaha and battle of Devarai. ये चार बैटल यहाँ पे हुई थी और battle of Devarai last battle थी। इसमें दारा शिकोह जो कि इसका बेटा होता है, दारा शिकोह और औरंगजेब की लड़ाई होती है। दारा शिकोह को मार दिया जाता है और औरंगजेब जो है वो अगली गद्दी पे बैठता है। तो ये जो बैटल ऑफ सक्सेशन है वो इसके समय हो रही है, जिंदा है लेकिन जेल में है। औरंगजेब ने अपने ही पिता को जेल में डाल के रखा हुआ था आगरा में, ठीक है।
अब यहाँ पे शाहजहां के कोर्ट में एक हिस्टोरियन रहा करते थे जिनका नाम है अब्दुल हामिद लाहौरी, और उन्होंने बादशाहनामा लिखी है। तो बादशाहनामा किसने लिखी है? अब्दुल हामिद लाहौरी ने लिखी है। एंड शाहजहांनामा, शाहजहांनामा किसने लिखी है? इनायत खान ने लिखी है। ठीक है, दारा शिकोह जो कि शाहजहां के बेटे हैं और बहुत ही दयालु, बहुत ही काइंड नेचर के होते हैं, और शाहजहां अपना सक्सेसर भी दारा शिकोह को ही अपॉइंट करता है, घोषणा करता है। बट यहाँ पे औरंगजेब तो ऐसा चाहता नहीं है। यहाँ पे जो दारा शिकोह है ना, दारा शिकोह ने भगवत गीता का और उपनिषदों का पर्शियन लैंग्वेज में ट्रांसलेशन किया है। तो पर्शियन लैंग्वेज में ट्रांसलेशन उपनिषदों का शाहजहां के टाइम पीरियड में हुआ है। अब कुछ आर्किटेक्ट देखते हैं जो शाह, शाहजहां के टाइम पीरियड में बिल्ड हुए हैं। तो पहली बात तो ताजमहल बना है, फिर है मोती मस्जिद, शीश महल, शीश महल के बाद है मुसम्मन बुर्ज, बुर्ज आगरा में, रेड फोर्ट या लाल महल, दीवाने आम, दीवाने खास, जामा मस्जिद दिल्ली में, शालीमार बाग लाहौर में, शालीमार गार्डन कश्मीर वाला अलग है, ये शालीमार बाग लाहौर में, और शाहजहानाबाद सिटी इसने बस, बसाई थी। The Pietra Dura method use to large scale in a Taj Mahal by the Shah Jahan. तो ये सारे आर्किटेक्ट किसने बनाए हैं? शाहजहां ने बनाए हैं। 1631 में शाहजहां की जो वाइफ है मुमताज महल, इसकी डेथ हो जाती कहाँ पे? मध्य प्रदेश में बुरहानपुर है वहां पर, और उसकी मेमोरी में ही फिर ताजमहल बनाया जाता। पहले तो बुरहानपुर में ही इनको दफनाया जाता है, फिर बाद में जब ताजमहल तैयार हो जाता है तो उनकी कब्र को वहां शिफ्ट किया जाता है। अच्छा, ये जो शाहजहां है वो किसके समकालीन है, किसके कंटेम्पररी है? तो लुइस, जो फ्रांस के राजा होते हैं ना, लुइस सिक्सटीन के, लुइस फोर्टीन के, चौदहवें जो लुई हैं उनके यहाँ पे समकालीन है। इसने पिकॉक थ्रोन, मतलब जो मयूर सिंहासन है ना, मयूर सिंहासन, और जिसमें लगा हुआ है कोहिनूर हीरा, वो किसने बिल्ड करवाया है? शाहजहां ने। और बाद में फिर नादिर शाह आता है और नादिर शाह इस पिकॉक थ्रोन को ले जाता है जिसपे कोहिनूर हीरा लगा हुआ है। ठीक है, अब इसके समय भी कई सारे ट्रेवलर जो है वो भारत आए हुए थे, विजिट किए थे। तो यहाँ पे आप उन ट्रेवलर्स की जानकारी देख सकते हैं, जैसे कि बर्नियर जो कि एक फ्रेंच फिजिशियन, फिजिशियन और ट्रेवलर है। नेक्स्ट है टेबर्नियर, मेंडल, मेंडलस्लो, मुंडी एंड मनुची। ये सारे जो ट्रेवलर्स हैं वो यहाँ शाहजहां के समय आए हुए हैं। और औरंगजेब ने शाहजहां को जेल में डाल दिया था, लगभग सात साल तक वो जेल में रहे और जेल में ही इनकी डेथ हो जाती है। और उनकी जो कब्र है वो ताजमहल में ही बनाई गई है, उनकी वाइफ के पास, मुमताज महल के पास। तो ये टाइम पीरियड होता है शाहजहां के। अब शाहजहां का हम क्वेश्चंस देखेंगे यहाँ पे। अच्छा, ये रेड फोर्ट के बारे में थोड़ी सी कहानी लिखी है कि रेड फोर्ट मतलब लाल किला शाहजहां ने बनवाया था सतर, सेवनटीन सेंचुरी, सत्रहवीं शताब्दी में।
ठीक है। और, अ, यहाँ पे इसको डिजाइन किसने किया है? उस्ताद अहमद लाहौरी और उस्ताद हामिद ने इसको डिजाइन किया है। यमुना रिवर के किनारे ये सिचुएटेड है। इसका कंस्ट्रक्शन 1638 में शुरू हुआ था और 1648 में कम-, कंप्लीट हुआ था। ये लगभग 2.41 किलोमीटर की पेरीमीटर में फैला हुआ है। रेड, रेड स्टोन से, लाल बलुआ पत्थर से इसको डिजाइन किया गया है। इसमें दो इंपॉर्टेंट दरवाजे हैं, एक लाहौरी गेट है और एक दिल्ली गेट है। इन दोनों, इन सारी बातों को आपको थोड़ा सा लाल किले के बारे में याद रखना है। चलिए, the famous peacock throne of Shah Jahan was taken away in 1739 by. तो 1739 में जो पिकॉक थ्रोन था वो कौन ले गया था? तो यहाँ पर Persian invader Nadir Shah, option B बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, जामा मस्जिद दिल्ली में किसने बनवाई थी? तो जामा मस्जिद बनवाई थी शाहजहां ने, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, who among the following shifted the capital of empire from Agra to Delhi? तो आगरा से शाहजहानाबाद मतलब दिल्ली शिफ्ट किसने किया था? शाहजहां ने किया था, ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, उपनिषदों का पर्शियन लैंग्वेज में ट्रांसलेशन किसके समय हुआ है? तो आंसर हो जाएगा शाहजहां के समय ही हुआ है, ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, सीर ए अकबर के ऑथर कौन है? तो आंसर हो जाएगा दारा सिको, दारा सिको। नेक्स्ट बात करेंगे, Who among the following historian declared the regime of Shah Jahan to be the golden era of the Mughal period? तो शाहजहां को गोल्डन एरा मुगल पीरियड का किसने कहा है? तो ए एल श्रीवास्तव ने कहा है। ए एल श्रीवास्तव ने golden era of Mughal period Shahjahan के पीरियड को बताया है, ठीक है। Kohinoor, the famous diamond Kohinoor was presented to the Shahjahan. Shahjahan के पास कोहिनूर हीरा कैसे आया? तो एक मर्चेंट था जिसका नाम था मीर जुमला, उसने कोहिनूर शाहजहां को दिया था। शाहजहां ने उसे पिकॉक थ्रोन में लगवाया और नादिर शाह उस पिकॉक थ्रोन को ही ले गया। ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। This is the question of the day again. Shahjahan को कहाँ पे दफनाया गया, उसकी टॉम कहाँ है? आगरा, लाहौर, सिकंदरा या फिर दिल्ली। ठीक है, दो प्रश्न मैंने आपसे पूछ लिए हैं, दोनों क्वेश्चंस के आंसर आप हमें कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। बाकी सारी बातें आने वाले वीडियो में करेंगे जहां पे हम औरंगजेब और लेटर मुगल रूलर्स को टू द पॉइंट discuss करेंगे with PYQs। So take care and bye bye.